जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 जुलाई 2020 के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए 9 जुलाई का दिन कैसा रहेगा, इस दिन क्या ग्रह नक्षत्र होंगे, क्या तिथि होगी, क्या योग बनेगा और वो आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेगा। आज का दिन आपके लिए, आपकी शिक्षा के लिए कैसा होगा, स्वास्थ्य आपका कैसा रहेगा, आपके करियर में, आपके दाम्पत्य जीवन में, आपका पारिवारिक जीवन, आपका प्रेम जीवन, आपकी नौकरी, दुकान, व्यापार, सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, 9 जुलाई श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है और शतभिषा नक्षत्र है। ये नक्षत्र शाम तक रहेगा, उसके बाद पूर्व भाद्रपद नक्षत्र लगेगा। इस दिन आयुष्मान और सौभाग्य दो योग बन रहे हैं जो बहुत ही अच्छे योग माने जाते हैं। ये गुरुवार का दिन है और श्रावण मास में जो गुरुवार का दिन आता है वो बहुत ही शुभ माना जाता है। तो ये बड़ा गुरुवार है। सूर्य मिथुन राशि में है, पुनर्वसु नक्षत्र में, और चंद्रमा आज कुंभ राशि में है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो है सुबह बारह बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट तक। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इसी के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दिन है ये आपके लिए कैसा रहेगा। चंद्रमा आपके लगन में विराजमान है, तो आज का दिन आपके लिए किसी भी तरह के तनाव से मुक्ति पाने के लिए जो आप प्रयास करेंगे उनको सफल बना देगा। दोपहर तक आपकी जो स्थितियां होंगी उनमें परिवर्तन देखने को मिलेगा और आप खुद पर और अधिक विश्वास करने लगेंगे। वैवाहिक जीवन भी आज आपका अच्छा रहेगा। इस समय आपको अच्छे समय की अनुभूति होगी और इस अच्छे समय की अनुभूति में आपका मन भी खुश रहेगा, क्योंकि चंद्रमा आपके लगन में विराजमान है तो आपके व्यक्तित्व में भी निखार आएगा, आपके अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा। व्यापार करने वाले लोगों का व्यापार पहले से बेहतर चलता हुआ दिखाई देगा और जो जातक साझेदारी में व्यापार करते हैं उन्हें थोड़ा सा संयम ज़रूर रखना है, उन्हें थोड़ी सी सावधानी रखनी है, क्योंकि आपके आपके पार्टनर के साथ नोक-झोंक की स्थिति हो सकती है या किसी बात को लेकर बहस हो सकती है। तो ऐसी किसी भी स्थिति से निपटने के लिए आपको तैयार रहना है। आर्थिक स्थिति आज आपकी मजबूत बनी रहेगी। आपके सामने कई चुनौतियां आएंगी, लेकिन आप हर चुनौती को पार कर पाएंगे। कोई चुनौती आपके सामने टिक नहीं पाएगी। लोग आपके व्यवहार से काफ़ी प्रभावित रहेंगे। आपका व्यक्तित्व भी प्रभावशाली होगा और आपका व्यवहार भी प्रभावशाली होगा। वाणी में भी निखार आएगा। अगर आप आ, कोई व्यक्ति आपके पास कोई विचार मांगने आता है, कोई आपके सलाह मांगने आता है, तो आपकी सलाह उसे बेहद काम आने वाली है। इस समय आप अपने सभी सोचे हुए कामों को समय से पूरा कर पाएंगे। साथ ही लाभ के अवसर भी प्राप्त होते हुए दिखाई देंगे।
कुछ जो रुके हुए काम थे वो भी आज आसानी से पूरे हो जाएंगे। और अगर आपका कोई काम, कोई कानूनी विवाद आपका चल रहा है तो सभी न्यायालय मामलों में आज आपको सफलता देखने को मिलेगी। अगर आपने पहले कुछ निवेश किया हुआ है तो उस निवेश का फ़ायदा भी आज आपको मिल सकता है। आज के दिन अगर आप सरकारी विभाग से जुड़े हुए हैं तो आप अपनी समझ और अपनी कूटनीति से अपने काम निकलवाने में कामयाब होंगे। आज आप अपनी बातों को अच्छी तरह से अपने जो बॉस हैं या आपके जो भी उच्च अधिकारी हैं उनको समझाने की कोशिश करेंगे तो आपकी जो बातें हैं उनको एक्सेप्ट किया जाएगा। इस समय आपकी कूटनीति आपको आगे लेकर जाएगी, इसलिए कूटनीति से आपको पेश आना होगा। आपके विरोधी जो आपके ऑफिस में हैं या आपके व्यापार से जुड़े हुए आपके विरोधी हैं उन पर हावी रहेंगे। आपका काम पूरी मेहनत और लगन के साथ होगा और ये जो आपकी मेहनत है ये आपके लिए कई ऐसे रास्ते खोल सकती है जहां आपको आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे, जहां ऐसे कुछ लोगों से मुलाकात भी आपकी हो सकती है जो आने वाले समय में आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हों। अगर स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां चल रही थीं तो इस समय आपके स्वास्थ्य में भी सकारात्मक बदलाव होते हुए दिखाई देंगे। आप इस दिन काफ़ी मानसिक शांति का अनुभव करेंगे, परिवार में भी खुशियां रहेंगी और इस दौरान आपके परिवार का माहौल भी अच्छा रहेगा। परिवार के सभी सदस्य एक दूसरे का साथ देंगे, हंसी खुशी का वातावरण रहेगा। सामाजिक स्तर पर आपकी मुलाकात अच्छे लोगों से हो सकती है और समाज में आपका रुतबा भी बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अगर आप किसी ऐसी संस्था से जुड़े हुए हैं जो गरीबों की मदद करती है या आप कहीं मदद करने का काम में आप सहयोग देते हैं तो ये समय ऐसा होगा कि आपको एक और मौका मिलेगा कि आप लोगों की सेवा कर सकें, मदद कर सकें और उसके नाम पर आपको जाना भी जाएगा। इस समय आपके आत्मबल में भी बढ़ोतरी होगी और आपकी जो ये आत्मबल में बढ़ोतरी होगी इससे आपका मन भी सकारात्मक रहेगा। जब हम पॉजिटिव होते हैं तो अपने सभी कामों को बड़े ही मन के साथ करते हैं और सही करते हैं और उसमें हमें कामयाबी भी मिलती है। तो ये दिन आपके लिए ऐसा ही रहने वाला है और इससे आगे आने वाला दिन भी आपके लिए बहुत शानदार रहेगा। परिवार में सुख मिलेगा, घर में मनोरंजन में आप समय बिताएंगे, शाम का समय अपने बच्चों के साथ आप बिताएंगे, अपने माता-पिता के साथ बिताएंगे, तो समय हर तरह से अनुकूल रहने वाला है। लेकिन अगर आपकी माता की हम बात करें तो माता की तरफ से स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां देखने को मिल सकती हैं और अगर वो पहले से ही किसी समस्या से ग्रस्त हैं तो उनकी स्वास्थ्य का आपको ज़्यादा ध्यान रखना होगा। पिता के साथ आपके व्यवहार अच्छे बने रहेंगे। ननिहाल पक्ष से कुछ अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है, कोई खुशी की बात पता चल सकती है। दोस्तों से भी इस दिन मिलना होगा और दोस्तों के साथ मिलकर कुछ पुरानी यादें ताज़ा आप कर पाएंगे जिससे मन को खुशी मिलेगी।
इस समय आपका कोई व्यावसायिक क्षेत्र में आप जो निर्णय लेते हैं वो स्वयं ही लें तो अच्छा है, किसी को उसमें साझा ना करें, किसी का भी हस्तक्षेप आप ना होने दें। नौकरी करने वाले लोगों के लिए इस समय अपने टारगेट की तरफ ध्यान रखना है। आप अपनी टारगेट को पूरा करने के लिए जो कोशिश कर रहे हैं उसमें कामयाब होंगे। संतान की तरफ से भी इस समय अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे और वातावरण का, घर का जो वातावरण है वो सुखमय बना रहेगा। इस समय आप कुछ ऐसी गतिविधियों में भी शामिल हो सकते हैं जो रोमांचक होंगी, जो कला से जुड़ी हुई होंगी, रचनात्मक होंगी और आपको सुकून देंगी। कोई बेहतरीन नया विचार आपको आर्थिक तौर पर अधिक फायदा भी दिला सकता है। कामकाज में ज़रूरत से ज़्यादा रहने के कारण थोड़ा तनाव रह सकता है, इसलिए आपको बीच-बीच में आराम ज़रूर करना चाहिए। प्रेम जीवन की अगर बात करें तो प्रेम जीवन आपका अच्छा रहेगा, रोमांटिक ख्यालों में आप खोए रहेंगे। इस समय आप में बहुत कुछ हासिल करने की क्षमता होगी, क्योंकि एक तो चंद्रमा की स्थिति आपके लिए मजबूत है। चंद्रमा लगन में बैठकर आपको अपने जो आपके कार्य हैं उनमें दक्षता दिलाने की कोशिश करेगा। इसके साथ ही शनि की राशि है और शनि भी इस समय आपके लिए मजबूत स्थिति में है। गुरु का साथ भी आपको मिल रहा है, इसलिए आपके अंदर ऐसा जोश होगा, ऐसी एक एनर्जी होगी जो बहुत कुछ हासिल करने के लिए आपको प्रेरित करेगी। इस समय अपने रास्ते में आने वाले सभी छोटे-मोटे झटके को आप अलग कर सकते हैं, सबसे आगे निकल सकते हैं। बातचीत में कुशलता रहेगी और आपका जो पक्ष होगा मजबूत स्थिति में होगा। किसी भी तरह से आप आ, किसी वाद विवाद में बैठते हैं या किसी प्रतियोगिता में हिस्सा लेते हैं तो वहाँ आपको कामयाबी ही देखने को मिलेगी। वैवाहिक जीवन आपका अच्छा रहेगा, ठीक-ठाक रहेगा, लेकिन हो सकता है आप खुद को थोड़ा सा फंसा हुआ महसूस करें, तो आपको ज़रूरत है कि आप अपने साथी के साथ अपनी भावनाओं को व्यक्त करें, अपनी बातचीत, आत्मीय बातचीत आप करें, जिससे आपका जो रिश्ता है वो मधुर बन सके। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहां आपको सावधानियां रखनी होंगी। एक तो बाहरी लोगों से ज़्यादा मेलजोल करने से इस दिन आपको बचना है और दूसरे व्यक्तियों पर विश्वास करने से भी बचना है। ज़रूरत से ज़्यादा विश्वास आपको नुकसान करा सकता है, तो ऐसे लोगों से दूर रहें जो आपको कुछ ऐसी बातें बताते हैं जो जल्दी धन कमाने के बारे में बताते हैं या कहीं निवेश करने के बारे में बताते हैं, तो उन लोगों से आपको दूर रहना है। ज़्यादा समय आप अपने घर वालों के साथ व्यतीत करेंगे और इस समय घर के किसी सदस्य से कोई कलह की आशंका भी बन रही है, तो जब भी घर के किसी भी सदस्य से आप बात करते हैं तो अपनी वाणी पर थोड़ा सा कंट्रोल आपको रखना होगा। अविवाहित लोगों के लिए विवाह के प्रस्ताव इस समय आ सकते हैं। अविवाहित लोगों के लिए विवाह के बहुत अच्छे योग बने हुए हैं।
स्वास्थ्य की अगर आपके देखें तो अगर आप सांस से संबंधित कोई आपको परेशानी है तो आप खुद को काफ़ी बेहतर महसूस करेंगे। लंबे समय से अगर ये परेशानी चली आ रही थी और आपको ऐसे लक्षण नज़र आ रहे थे तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। इस दौरान आपको परेशानी से निजात मिल सकती है और अपने इस नए बदलाव से आपके मन में खुशी भी रहेगी। इस समय आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी और अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए आपको नियमित रूप से पौष्टिक आहार ज़रूर लेना है, साथ ही व्यायाम करना है। आप योग, मेडिटेशन ये सभी चीज़ों का सहारा ले सकते हैं। इससे इम्यूनिटी भी मजबूत होगी और आप स्वस्थ रह पाएंगे। जब आप स्वस्थ रहेंगे तभी आप अपने सभी कामों को, अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।